जहाँ से योगी खड़े होंगे वहाँ से मैं खुद खड़ा होऊंगा। पेपर से
gorakhpur में नाम सिर्फ योगी जी का ही चलता है, gorakhpur में रहना होगा तो योगी योगी कहना।
आ, ये ये बात पुरानी हो गई। अब योगी जी बैलेट पेपर से चुनाव करा, यदि modi जी योगी की जमानत जब्त नहीं करा दी तो मैं कभी भी मथुरा नहीं लौटूंगा। बीजेपी गुंडों की पार्टी है, बीजेपी बदमाशों की पार्टी है। modi जी का modi जी को कई बार पुलिस से मैंने बचाया। modi जी ने जो जो काम किए हैं वो केवल लोगों को भड़काने के काम किए हैं। रोजगार क्यों नहीं दिया जब रोजगार देने की बात करते थे? मैं, मैं बिल्कुल आवाज उठाऊंगा, धरने पर भी जाऊंगा। भाजपा के नेताओं के द्वारा ये काम हुआ है। पहले पुलवामा जैसे कांड कराते थे, कभी जो कि फौजियों को मरवाते, कभी जो कि पुलिस वालों को मरवा देते थे चुनाव से पहले। अब की बार किसानों वाला नाटक कर दिया। modi जी ने रोजगार कम बेरोजगार ज्यादा किए हैं। उनकी नीतियों के द्वारा लोगों को दिक्कत हुई है, लोगों की अर्थव्यवस्था डाउन हो गई है। लोगों को हवाई चप, हवाई यात्रा नहीं, हवाई चप्पल चाहिए। जहां कोई हत्या होती है, जहां कोई जो कि रेप होता है, जहां कोई बड़े घोटाले होते हैं, जहां कोई बहुत बड़े हादसे होते हैं, वहां पर बीजेपी का कहीं ना कहीं से हादसा होता है, हाथ होता है। अभी कुछ दिन पहले जब किसानों का जो मामला था तो उसमें एक बीजेपी के नेता ने गाड़ी चढ़ाई थी स्वयं, तो क्या वो भी हादसा था? नहीं, हादसा नहीं था, वो जानबूझ के किया गया। तो इसमें भी कहीं ना कहीं जब जांच की जाएगी तो रहस्य इसी प्रकार का निकलेगा, कहीं ना कहीं बीजेपी का हाथ होता है ऐसे कामों में। ये कहते हैं बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ। सबसे ज़्यादा इन्हीं के राज्य के अंतर्गत में छोटी छोटी बेटियों से रेप होते हैं, बलात्कार होते हैं। तो मैं ऐसी पार्टी की निंदा करता हूं और भाजपा के इन कुकृत्यों का निंदा निंदा करता हूं और मैं खासकर योगी जी के लिए निंदा करता हूं।
तो योगी जी तो लेकिन हमेशा से कहते आए हैं कि उनकी शासनकाल में जो कानून व्यवस्था है वो बड़ी ही सुदृढ़ रही है।
हाँ, बहुत अच्छी रही है कि चोरी बढ़ गई है, डकैतियाँ बढ़ गई हैं, हिंदू मुसलमान का मामला बढ़ गया है, काफ़ी दूरियाँ हो गई हैं, महंगाई बढ़ गई है। यही modi जी का शासन है, लुटेरों का शासन है। यदि और कोई बदमाशी करे तो वास्तव में बदमाश है, उसका एनकाउंटर कर दिया जाता है, परंतु भाजपा यदि बदमाशी करती है तो उसको इनाम दिया जाता है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ, भाजपा में जो चला गया उसे गंगा जी में स्नान कर लिया, वो ना मर्डर ही रहता है, ना बलात्कारी रहता है, ना कुछ भी रहता है। तो मैं ऐसी पार्टी की निंदा करता हूँ, मैं modi जी का, योगी जी की निंदा करता हूँ। इनकी संरक्षता के अंतर्गत में अपराधी फल फूल रहे हैं, उत्तर प्रदेश नहीं समूचे भारत के अंतर्गत।
तो कहीं षड्यंत्र भी तो हो सकता है ये भाजपा को फंसाने के लिए, हार दिखा, दिखा, दिलाने के लिए विधानसभा चुनाव में।
हाँ, अब ये बात तो उससे पूछो जिसने गाड़ी चढ़ाई थी किसानों के ऊपर, उसके मंत्री से पूछो, मंत्री के बेटे से पूछो जो डायरेक्ट वीडियो के अंतर्गत में आ गया। यदि वो कल को वीडियो नहीं में नहीं आता तो आप यही कहते कि ये षड्यंत्र तो नहीं किया है बीजेपी को बदनाम करने के लिए। पर जब जो स्पष्टीकरण में हो रहा है, कई जो कि बीजेपी के नेता होते हैं जो रेप के अंतर्गत में पकड़े जाते हैं, यदि नहीं पकड़े जाएँ तो ये जो कि जो कि बदनाम करने का षड्यंत्र, कोई षड्यंत्र नहीं हो रहा है। बीजेपी गुंडों की पार्टी है, बीजेपी बदमाशों की पार्टी है।
कहा है जो जेवर एयरपोर्ट बन रहा है उससे एक लाख जो है रोजगार पैदा होंगे।
जहाँ पाँच सात करोड़ रोजगार बेरोजगार कर दिए, वहाँ एक लाख नहीं दस लाख भी दे दें तो क्या फर्क पड़ रहा है। मैं ये कहना चाहता हूँ, ये रोजगार की बात नहीं करते, शिक्षा की बात नहीं करते, सुरक्षा की बात नहीं करते, चिकित्सा की बात नहीं करते, ये मंदिर की बात करते, मस्जिद की बात करते, पाकिस्तान की बात करते, चाइना की बात करते हैं, ये तरह तरह की नाटकबाजी करते हैं, ये लोगों को हवाई जहाज में बैठाने की बात करते हैं, ये कहते हैं हवाई जहाज में बैठा लेंगे।
मैं ये कहना चाहता हूँ, अरे भाई सब लोगों को हर घर के अंतर्गत में बीस पच्चीस तीस हजार रुपए की नौकरी दीजिए। सबसे पहला काम ये कीजिए, पूरी शिक्षा छोटे से लेकर ऊपर तक जो फ्री कीजिए, जो कि जितने भी जो चिकित्सा है वो पूरी जो कि फ्री कीजिए। ये सब काम करने के वो काम तो मोदी जी कर नहीं रहे। मोदी जी का काम जब इन पर जोर पड़ता है तो पाकिस्तान की बात करेंगे, कभी फौजियों को फौजियों को मरवा देंगे।
अच्छा, दलित और, हाँ, हाँ, आप, आप हमेशा दलित और मुसलमानों के लिए खड़े रहते हैं, तो अभी दलित का जो रेप हुआ है, रेप की बात भी सामने आई है कि बेटी का सोलह साल की उसका रेप भी हुआ है, उसके बाद मर्डर किया गया है उसका, तो उसके लिए आवाज नहीं उठाएंगे क्या आप?
और अभी अभी हाँ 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 बहन, मैं मैं बिल्कुल आवाज़ उठाऊंगा, धरने पर भी जाऊंगा। भाजपा के नेताओं के द्वारा ये काम हुआ है। बहन आप अच्छी तरीके से देखो, अभी रिपोर्ट कुछ दिन में आ जाएगी। अच्छा दूसरी बात, फिर मोदी जी ने एक ट्रैक चेंज कर दिया। पहले पुलवामा जैसे कांड कराते थे, कभी जो कि फौजियों को मरवाते, कभी जो कि पुलिस वालों को मरवा देते थे चुनाव से पहले। अब की बार किसानों वाला नाटक कर दिया कि किसान बिल वापस ले लेंगे। अरे कौन सा बिल, किसे वापस ले लोगे, कौन सा कानून है? लोगों को पागल बना रखा था। और मैं ये कहना चाहता हूं, आप वापस लो, कहने की क्या बात है, ले लेते, घोषणा करने की क्या जरूरत थी?
तो प्रधानमंत्री घोषणा तो करेंगे ना जनता को बताने के लिए,
ये लोगों को क्यों करेगा प्रधानमंत्री? ये ये जो कि कृषि मंत्री करेगा घोषणा, ये प्रधानमंत्री का क्या लेना देना? नोटबंदी होती है तो प्रधानमंत्री कहता है नोट बंद हो जाएंगे। अरे क्या वित्त मंत्रालय क्या मर गया है? अब जो कि कृषि मंत्री मर गया है क्या? है कृषि मंत्री करेगा, प्रधानमंत्री क्यों करेगा?
तो आपको प्रधानमंत्री से मिर्ची लग रही है क्या?
प्रधानमंत्री हाँ, प्रधानमंत्री से मिर्ची नहीं, प्रधानमंत्री मैं प्रधानमंत्री नहीं मानता हूं, ये देश का प्रधानमंत्री नहीं है, ये देश को गड्ढे में पहुंचा दिया। एक बात सुनिए, ये कहते हैं आधार कार्ड के बिना सब एक, आधार कार्ड प्रमाण नहीं है। ये निर्वाचन आयोग का जो कार्ड है, वोटर कार्ड, ये भी प्रमाण नहीं है, राशन कार्ड भी प्रमाण नहीं है। अब कौन सा कार्ड बनवा रहे हैं आप? इन्हीं से प्रधानमंत्री बनते हो, इन्हीं को नष्ट कर देते हो। जब इन कार्डों को तुम नहीं मानते, इन्हीं वोटों के द्वारा तुम प्रधानमंत्री बने, तो हम तुम्हें प्रधानमंत्री नहीं मानते। जो करना हो कर लो हमारा। मैं ये कहना, प्रधानमंत्री का काम ये नहीं होता, उनके नीचे जितने मंत्री हो वो घोषणा करते हैं। ये प्रधानमंत्री को तो जब घोषणा करनी चाहिए थी जिस समय संसद भवन के अंदर खड़े होके कि आज बिल वापस ले लिया गया है, तब वो कागज दिखा करके तब घोषणा कर सकते थे। ये तो पहले केवल, मैं ये कह रहा हूँ चुनाव से पहले घोषणा, ये ये जो कि चुनाव से पहले बिल को वापस लेंगे ही नहीं। ये केवल चुनावों में किसानों को पर लाठीचार्ज करने के लिए, किसानों को वहां से हटाने के लिए और राकेश टिकैत को हीरो बनाने के लिए ये घोषणा की गई है, जो राकेश टिकैत इन्होंने पैसे दे के बैठा रखा था।
तो जो अभी जेवर एयरपोर्ट का उद्घाटन हुआ, अभी एम्स का हो रहा है, कानपुर मेट्रो की जो बात है शिलान्यास की वो भी चल रही है, तो ये सब क्या सिर्फ जुमलेबाजी दिखा रही है?
भाई ये तो सब ठीक है, ये तो बहुत दिनों पहले से ही जो कि था कि इस प्रकार की स्थिति बनेगी। अखिलेश के टाइम से भी सुनते थे, mayawati के टाइम से भी सुनते थे। ये काम कर रहे हैं, मैं इनके लिए बधाई दूंगा, इस बात के लिए धन्यवाद दूंगा। पर इसमें घोटाला कितना है ये भी चेक करना चाहूँगा कि आखिरकार इन्होंने घोटाला कितना किया है।
तो वो सब आपको थोड़ी बताएंगे कि कैसे हो रहा है क्या नहीं हो रहा है।
नहीं तो हम तो अपने आप पूछ लेंगे, हमें तो अपने आप बताएंगे।
अच्छी प्रकार से बताएंगे कि घोटाला कितना हो रहा है। कि मैं ये कहना चाहता हूँ, इन्हें लोगों को रोजगार देना चाहिए, शिक्षा की बात करनी चाहिए, सुरक्षा चिकित्सा की बात करनी चाहिए, इन्हें केवल व्यर्थ की घोषणाएं नहीं करनी चाहिए, व्यर्थ की घोषणा नहीं नहीं, कोई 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 विकास नहीं, किसी प्रकार का कोई विकास नहीं है।
तो इसमें विकास, आपको ये विकास नजर नहीं आ रहा है? एयरपोर्ट एम्स वगैरह हो रहे हैं, ये विकास है।
ये चल रहा है, ये प्रधानमंत्री नहीं होंगे दूसरे होंगे तब भी होगा, इनकी सरकार चली जाएगी तब भी ये काम होंगे। ये तो नियमित कार्यक्रम जो कि सरकार के पहले से होते हैं, इसमें आईएएस, आईपीएस, इंजीनियर ये सब लगे रहते हैं, ये लोग अपने आप करते हैं, इससे प्रधानमंत्री का कोई लेना देना नहीं है।
लेकिन प्रधानमंत्री पद पे बैठे हुए हैं तो उनका कार्य तो है ये सब करना।
मैं उनका कार्य क्या है, उनका कार्य है,
लोगों को प्रधानमंत्री से प्रॉब्लम है या उनके कामों से?
मैंने उनके कामों से प्रॉब्लम है, उनको रोजगार क्यों नहीं दिला रहे वो लोग? लोगों को कहते हैं पाँच लाख पाँच करोड़ रोजगार देंगे, ढाई करोड़ रोजगार जो कि हर साल देंगे। उन्होंने फिर फैक्ट्रियां बंद कर दी, फिर कह दिया कि इतने लोगों का वो हो गया है, इतने, मैं कह रहा हूँ लाखों जो फैक्ट्रियां बंद की हैं इससे वो रोजगार बढ़ा है या घटा है? मैं कहता हूँ रोजगार कम बेरोजगार ज़्यादा किए हैं मोदी जी ने, इसे दावे के सहित कह रहा हूँ। फिर कह रहा हूँ सुन लीजिए कान खोल करके कि मोदी जी ने रोजगार कम बेरोजगार ज़्यादा किए हैं। उनकी नीतियों के द्वारा लोगों को दिक्कत हुई है, लोगों की अर्थव्यवस्था डाउन हो गई है। ये लोगों को जहाज में बैठना नहीं चाहिए, लोगों को हवाई चप हवाई यात्रा नहीं, हवाई चप्पल चाहिए। उन्हें लोगों के लिए पूरा जो कि इस प्रकार से नहीं कि उन्हें जो कि इतने बड़े रोडों की उनकी ज़रूरत है, उन्हें अपने घर राशन की आवश्यकता है, बिजली की आवश्यकता है, जो उनकी पूर्ति करनी है वो सब काम पूरा नहीं किया जो कि मोदी जी ने। मोदी जी ने केवल कभी पाकिस्तान की बात की, कभी चाइना की बात की, कभी मंदिर की बात की, उन्होंने कभी तीन सौ सत्तर धारा की बात की, उन्होंने कभी रोजगार के विषय में नहीं सोचा। आज भी कहता हूँ उन्हें रोजगार देना चाहिए।
लेकिन मोदी जी लेकिन मोदी जी को ईश्वर का रूप कहते हैं भाजपा के जो लोग हैं। मोदी जी से अच्छा प्रधानमंत्री नहीं मिलेगा देश को।
हाँ, मैं तो कहता हूं भाजपा के लोगों को तो यही कहना चाहिए, और वो मैं भी कहता हूं कि मोदी जी वास्तव में भगवान है, भगवान किसी को दिखाई नहीं पड़ता। इसी प्रकार से हो सकता है मोदी जी के भी काम किसी को दिखाई नहीं पड़ते, और मुझे लगता है वो कभी दिखाई भी नहीं पड़ेंगे, क्योंकि मोदी जी कोई काम करते ही नहीं, भगवान कोई काम करते ही नहीं है।
अठारह घंटे काम करते हैं बिना सोए,
वो जो कि एक बार amit shah जी ने भी बताया था कि वो जो कि अठारह घंटे जो कि सोते हैं, और जो कि बाकी कितने घंटे हो गए, नहीं नहीं उन्होंने ये कहा था, मैं वीडियो दिखा दूंगा कि इतने अठारह घंटे सोते हैं।
अठारह घंटे जाग के काम करते हैं, जबान फिसल जाती है किसी किसी की।
और जबान फिसल जाती है तो कुंभकर्ण को भी निद्रा देवी आ गई थी, इंद्रासन की जगह निंद्रासन आ गया था। इसलिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि मोदी जी की जो हकीकत amit shah जी ने कई बार बताई है, और मोदी जी को फिर कहूँगा जाकर के वो अपनी माता जी के पास जाएं, उनकी सेवा करें और वहाँ के मुख्यमंत्री बन के रहें। मैं उनके लिए बधाई दूंगा। मोदी जी अब प्रधानमंत्री का ख्वाब छोड़ दें, मेरा दलित प्रधानमंत्री बनेगा, अम्बेडकरवादी प्रधानमंत्री बनेगा, और जो कि मुस्लिम गृह मंत्री बनेगा, उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री
तो दल, दलितों को दलित को सपोर्ट कैसे करेंगे, क्योंकि दलितों की हत्या हुई है प्रयागराज में।
मैं कह रहा हूं दलितों के लिए मैं जाऊंगा, धरने पर बैठूंगा प्रयागराज।
प्रियंका गांधी तो मिलने पहुंच भी गई हैं,
देखिए वो पहुंच गए, वो बहुत जल्दी पहुंच गई है।
जल्दी पहुंच गई हैं।
हाँ, मैं जल्दी पहुंच गई है। और सरकार को अपना कानून कार्रवाई करने देनी दीजिए, दीजिए पुलिस को उनका जो कि वेरिफिकेशन करने दीजिए।
तो क्या लगता है आपको सरकार इंसाफ दिला पाएगी? इतनी रिश्वत सीएम योगी जो है,
देखो ये मैं देखो कुछ भी चाहे हम कुछ भी कहते रहें, पर पुलिस अपना काम लगभग ठीक करती है।
योगी जी कैसा करते हैं काम?
हाँ, योगी जी तो काम ही नहीं करते हैं। योगी जी काम क्या करेंगे? मेरा जिला अध्यक्ष रहा था हिंदू सेना का, तब भी घोटाला किया था, रेप के केस में अंदर गया था योगी, तभी मैंने उसे वहाँ से निकाल दिया था पार्टी से। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि योगी जो है काम फाम कुछ नहीं करते। हाँ, प्रशासन सही काम कर रहा है, प्रशासन के लिए मैं धन्यवाद दूंगा, क्योंकि पुलिस वाले अपनी जान हथेली पर रख करके काम करते हैं। कभी कभी गलतियाँ पुलिस वालों से भी हो जाती हैं, पर पुलिस का प्रशासन का मैं धन्यवाद करता हूँ।
चुनाव मैदान में बहुत तेजी से उतर रहे हैं, टक्कर दे पाएंगे सीएम योगी क्योंकि इतना बड़ा चेहरा है?
बिल्कुल देंगे, जहाँ से योगी खड़े होंगे वहाँ से मैं खुद खड़ा होऊंगा।
गोरखपुर से टक्कर देंगे उन्हें।
मैं क्या कह रहा हूँ, यदि बैलेट पेपर से चुनाव
गोरखपुर में नाम सिर्फ योगी जी का ही चलता है, गोरखपुर में रहना होगा तो योगी योगी कहना होगा।
आ, ये ये बात पुरानी हो गई, अब ऐसा कुछ नहीं है। पर मैं नया नारा नहीं लाऊंगा, मैं नारों में विश्वास नहीं करता।
आप नया कोई नारा लाएंगे क्या?
बस इतना कहूँगा कि योगी जी बैलेट पेपर से चुनाव करा लें। यदि मोदी जी योगी की जमानत जब्त नहीं करा दी तो मैं कभी भी मथुरा नहीं लौटूंगा।
तो ये थे हमारे साथ sant yuvraj जी। इनकी बातों से तो लग रहा है कि ये टक्कर बहुत ज़्यादा देने वाले हैं अब सीएम योगी को। आने वाले चुनाव में पता चल जाएगा कि किस तरीके से, अ, विपक्ष मिलकर भाजपा को सत्ता से हटाता है या फिर सत्ता में कोई नई पार्टी अपनी मौजूदगी जाहिर करती है। बने रहिए पीआरबी के साथ।